हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए नमस्कार दोस्तो मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत पूर्ण जानकारी के साथ दोस्तो प्रकृति का खजाना अनमोल और असिमित है इसमें अनेक ऐसी वनस्पतिया पाई जाती है जो चमतकारिक गुणों से परी होती है ये चमतकारिक जड़ी बुटिया और पेड़ पोधे हमारे आसपास में ही होते है लेकिन जानकारिक के अबाव के कारण हम इसके गुण और पाईदे से अंजान होते है दोस्तो आज मैं आपको एक बहुत सुन्दर पोधे से अवगत करा रहा हूँ ये जो आप पोधा देख रहे है ये रुद्र जटा है इस पर अती सुन्दर पुस पलगते है जिसके सुन्दरता के कारण घर के आंगन में और बाग बगिचों में लगाया जाता है इसके पूल सभी को अपने और आकरशित करते है ये पोधा तिन से चार फीट तक उंचा और सीधा बढ़ता है और इसकी कई साखाये भी निकलती है देखो इस प्रकार का ये पोता होता है और इसके पत्र अंडाकार और लंबे तता भालाकार भी होते है ये पांच चैंट्रीमिटर चोड़े होते है सुरुआती दोर में ये पत्ते हरे रंके होते है और दीरे दीरे ये पत्ते लाल रंके होने लगते है इस पौधे पर सुन्दर मकमल के समान गुलाबी रंग के पुस पलगते जो चपटे होते हैं। इस सुन्दर फूल को दूर से देखने पर मुर्गे की कलगे के समान नजर आता है। इसलिए कहीं लोग इसे मुर्गा केश भी कहते हैं। कहीं कहीं इसे लाल मुर्गा भी कहते ह इस सुन्दर फूल वाले पोधे का संस्कृत नाम है रुद्रजटा, सिकली, सिका और भेर चुडा अंग्रेजी नाम कॉक्स कॉंब, क्वेल ग्रास और वेग्यानिक नाम सिलोसिया अर्जेंटिया है दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें बिल आइकन दबाएं और और नोटिफिकिशन पर क्लिक करें जिससे हमारी हर नए वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे इस पौधे को हिंदी में लाल मुर्गा, मुर्गा केश, जटादारी और कोकन से पहचानते है दिसके अलग-अलग प्रांतों और बासाओं में इसके अलग-अलग नाम है इसके नामों की सुची डिस्प्रिक्शन बॉक्स में दी जाएगी दोस्तों आप इस सुन्दर पौधे को किस नाम से जानते है ये कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताए दोस्तों इस सुन्दर फूल वाले पौधे को अपने घर के आंगन में या गमले में जरूर लगाए इसे घर की सुन्दरता बहुत बढ़ती है हाँ इस फुल में खुस्बू नहीं होती इसके अलावा इसकी दो और प्रजातिया पाए जाती जिसमें पीले और नारंगी रंग के पुस्प लगते है ये पोधा अपनी सुन्दरता के साथ-साथ कई रोगों का निवारण भी करता है इसके आयरुवेद के गुणों के हम बात करें तो इस स्वाद में मतूर, कसेला, थोड़ा खटा, कडवा और शितल प्रकृतिका होता है ये पचने में हलका होता है और कप पित को मिटाता है दोस्तों हम आपको बता दे कि इस पोधे का ज़्यादा तर उप्योग वसी करण में किया जाता है ये भूत बादा और ग्रह बादा की निवरण के लिए उप्योग में लिया जाता है ये पोधा स्वास रूग में उप्योगी होता है दस्त को मिटाता है और रदय के लिए बहुत लाबकारी होता है ये पेसाब की जलन और पेसाब की रुकावट दूर करता है इसके पुस्त-पस तंबन कारी होते है ये खुन को बहिना बंद करते है तथा सरिर में किसी भी प्र पासिर में भी ये लाबकारे हो सकता है। पूरा पोधा रदे के लिए बहुत हितकारी होता है। दोस्तों ये पत्री को गलकर निकाल देता है। इसके लिए इस पोधे के मूल का चोण बना लेना है और पांचो मिली ग्राम की मातरा में लेना है। तथा चावलों के दोवन के साथ पीना है। कुछ दिन लगादार इसका सेवन करने से पत्री गलकर निकल जाती है। इसका पूरा पाइदार लेने के लिए इस अवधे के दोरान सिर्फ दूद का ही सेवन करना है। इसके बीज भी बहुत लाबकारी होते हैं। इसके बीज पांचो मिली ग्राम की मातरा में लेकर सहत में मिलाकर खाने से सभी प्रकार की खांसी में पाइदा होता है। इसके अलावा इस पूरे पोधे की पंचाग को दो से तीन ग्राम की मात्रा में लेकर पिने से भी कास और खासी मिटती है तथा स्वास में अधिक लाब होता है इस पोधे की पंचाग को दो ग्राम की मात्रा में ले और साथ में उतना ही मकोई का पंचाग मिलाए और साथ में पुनरवा मूल मिलाए दोस्तो पंचाग का मतलब होता है पूरे पोधे के पांचों अंग याने फूल, पत्ते, बीज, तना और जड़ अब इन सभी अवसद्यों को इकटा करके पाने में उबालकर चाय की तरह पिने से यकृत की सुजन उतर जाती है दोस्तो ये पोधा काम सकती को भी बढ़ाता है जिन लोगों की काम सकती मंद हो गई हो ऐसे लोगों को इस मकमल के एक ग्राम चुर्ण में पांच ग्राम मिश्र मिलाकर दूद के साथ पीना है इस प्रयोग से काम सकती कापी बढ़ जाती है तो दोस्तो ये थी आज की महत्व पूर्ण जानकारे वीडियो पसंद आने पर लाइक करे शेर करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई जानकारे क इसाट